HELLO Dosto, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक और वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Akhilesh Das Gupta institute of technology and management, जिसका पहले जो नाम था वो था नॉर्थर्न इंडिया इंजीनियरिंग कॉलेज। आज इस कॉलेज का मैं रिव्यू करने वाला हूं आप सभी के सामने। यहाँ पे प्लेसमेंट, फीस, फैसिलिटीज़ और ये कॉलेज वर्थ रहेगा आप लोगों के लिए, ये आज इसकी वीडियो में आपको पता चलने वाला है डिटेल में, एक्सपीरियंस के बेस पे, खाली इंटरनेट की इंफॉर्मेशन के बेस पे मैं नहीं बताऊंगा आपको। जो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, जो कुछ स्टूडेंट्स हैं, उनसे मैंने यहाँ पर रिव्यू लिया है, उनसे यहाँ पे थोड़ा सा मैंने पूछताछ भी करी है, उसको देखते हुए मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए सबसे ज़्यादा क्रूशियल हो जाती है, कोई भी आपको इतनी डिटेल में नहीं बताएगा जो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को करता हूँ मैं स्टार्ट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर की। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज अगर देखा जाए तो आईपीयू में सबसे सुंदर कॉलेज अगर हम इसे कहें तो बुरा नहीं होगा, because इसका जो डिज़ाइन इस तरीके से करा गया है इसका कि देखने में ये एकदम अलग से अपीलिंग लुक लगता है, कलरफुल लगता है और काफ़ी अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर इसका है। अगर मैं बात करूँ इसके एकड़ में तो ये 8.5 से 9 एकड़ के अप्रॉक्स में कॉलेज को बनाया गया है। तो काफ़ी अच्छा खासा कॉलेज आप कह सकते हो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज और डिज़ाइन वाइज भी आईपीयू में एक ब्यूटीफुल कॉलेज आप इसे कह सकते हो। दूसरी चीज़ जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है वो हो जाती है कि आप इस कॉलेज तक पहुंच कैसे सकते हो। मान लेते हैं आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो जाता है, आप इस कॉलेज में एडमिशन ले लेते हो, तो आप पहुंच कैसे सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो कॉलेज है ये शास्त्री पार्क में लोकेटेड है, नियर सीलमपुर। तो यहाँ पे आप पहुँच कैसे सकते हो, दो रास्ते हैं पहुँचने के लिए। आपको सबसे बेहतर जो रहेगा वो रहेगा यहाँ पे आपको Kashmiri gate metro station yellow line से, वहाँ से आप इजीली पहुँच सकते हो। यहाँ पर कश्मीरी गेट जब येलो लाइन से आप गेट नंबर 3 से एग्जिट करोगे तो वहाँ पे आपको ग्रामीण सेवा स्कूटर मिल जाएंगे, ई रिक्शा मिल जाएगी जो आपको 10 रुपये में, मात्र 10 रुपये में कॉलेज के गेट पे उतार देगी। वहाँ से 1-1.5 किलोमीटर के आसपास ये कॉलेज पड़ता है। तो ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन, अगर आप शास्त्री पार्क मेट्रो के आसपास रहते हो तो शास्त्री पार्क मेट्रो से भी रिक्शा जाती है जो कॉलेज के लिए आवाज़ लगाती है, तो वहाँ से भी आप जा सकते हो। 10 रुपये में आपको सीधा कॉलेज के गेट पे वो उतार देंगे। तो ये है, आप रेड लाइन या फिर येलो लाइन पकड़ के कश्मीरी गेट या फिर शास्त्री पार्क मेट्रो से जा सकते हो। और अगर मैं बात करूँ बाय बस, तो आप वहाँ से ठेके पे उतर सकते हो, अगर आपने नाम सुना हो शास्त्री पार्क में रेड लाइट जो है, और वहाँ से पैदल पैदल भी जाओगे तो वहाँ से आप पहुँच जाओगे। रिक्शा भी आपको मिल जाती है, ठेके से भी आपको ग्रामीण सेवा स्कूटर मिल जाएंगे जो जीरो पुस्ता पे आपको उतार देंगे। तो वहाँ पे आप उतर के सीधा कॉलेज को रीच कर सकते हो। तो इसके ज़्यादा मैं आपको और क्या ही कहूँ, क्योंकि मैंने आपको काफ़ी चीज़ें बता दी हैं कि आप येलो लाइन से जा सकते हो, रेड लाइन से जा सकते हो, स्कूटर से जा सकते हो। और अगर बस की मैं बात करूँ तो आप वहीं पर उतर सकते हो शास्त्री पार्क ठेके पे या फिर ऊपर रेड लाइट पे, और वहाँ से रिक्शा आपको मिल जाएगी जो 5 रुपये 10 रुपये में आपको कॉलेज के गेट पर उतार देगी। और अगर कॉलेज के गेट पे भी नहीं उतारेगी तो वहाँ से पुश्ते पे उतारेगी, वहाँ से जब आप नीचे ढलान पे जाओगे तो उतरते ही आपको कॉलेज दिख जाएगा। तो ये हो गई आपको कैसे पहुँच सकते हो, ठीक है। और I hope आप सबको यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, रेड बटन पे क्लिक करके। बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, कोई भी चार्ज नहीं है, ना मुझे कोई बेनिफिट होगा, उल्टा आपको सब्सक्राइब करने से ये बेनिफिट होने वाला है कि जो मेरी लेटेस्ट वीडियो है वो आप लोगों को टाइम पर मिल जाती है और आप टाइम पर इस वीडियो को देख के बेनिफिट ले सकते हो, जो कि आपके ही फ़ायदे के लिए मैं बताता हूँ, एजुकेशन से रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड, करियर गाइडेंस से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे फैसिलिटीज़ की। तो फैसिलिटीज़ आपको क्या क्या मिल जाती है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं वो फैसिलिटीज़ को ही देखते हैं। तो उस फैसिलिटीज़ में अगर मैं बात करूँ क्लासेस की, तो यहाँ पे जो क्लासेस हैं वो एवरेज है, जैसे कि हर आईपीयू के कॉलेज की होती है। लाइक मैंने महाराजा सूरजमल की बात करी तो ठीक ठाक यहाँ पे क्लासरूम के साइज हैं। और अगर मैं बात करूँ एसी, तो वहाँ पे क्लासरूम में एसी नहीं लगे हैं। तो ये हो गई क्लासरूम्स की बात, जितने भी क्लासरूम्स हैं वो नॉन एसी हैं, बाकी साइज में एकदम ठीक ठाक है, ब्लैक बोर्ड भी ठीक है और कंडीशन भी प्रॉपर है। कुछ कुछ हो सकते हैं जिनकी कंडीशन ख़राब हो, बाकी ज़्यादातर की प्रॉपर है। इसके बाद मैं अगर बात करूँ लैब्स की, जो लेबोरेटरीज होती है, तो वहाँ पे एसी लगा हुआ होता है, वहाँ पे कंप्यूटर्स भी होते हैं, वो पूरी अच्छी तरीके से वेल मैनेज्ड है और काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन की हुई है। तो लेबोरेटरी काफ़ी ठीक ठाक आप कह सकते हो, और वहाँ पे एसी भी लगे हुए हैं, एयर कंडीशनर होती हैं laboratory generally, but classrooms non AC है। अब मेन चीज़ आती है जिसके लिए ज़्यादातर स्टूडेंट तरसते हैं, वो होती है कैंटीन। तो कैंटीन के लिए आपको इस कॉलेज में ज़्यादा तरसना नहीं पड़ेगा, हालांकि बैठने के लिए आपको थोड़ा सा स्ट्रगल ज़रूर करना पड़ेगा। बाकी कैंटीन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक कैफेटेरिया अलग है और एक कैंटीन अलग है। और अभी सुनने में एक और चीज़ यहाँ पे आ रही है कि फ़िलहाल एक नई कैंटीन बनने जा रही है और बहुत जल्दी मे बी वो बन जाए गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो आपके लिए खुशखबरी है। यहाँ पे तो दो दो कैंटीन हो जाएंगी और एक कैफेटेरिया तो यहाँ पे ऑलरेडी है ही, तो हो सकता है जो बैठने की जगह कम पड़ रही थी वो भी यहाँ पे थोड़ी सी अच्छी हो जाए। तो कैंटीन भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी आप कह सकते हो कि ठीक ठाक है। एंड एज़ कम्पेयर अगर मैं बात करूँ महाराजा सूरजमल के मुकाबले, तो उससे तो थोड़ी सी बेहतर है, उससे काफ़ी बेहतर हम कह सकते हैं। बाकी थोड़ा सा अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो वो हर कॉलेज में जो होता है वो थोड़ा सा मीडियम लेवल का होता है, ना ज़्यादा हाई होता है ना ज़्यादा लो होता है। तो यहाँ पे ठीक ठाक प्राइस है। लाइक अगर मैं एग्जांपल बात करूँ समोसे की, तो समोसा लाइक हर कॉलेज में आईपीयू के लगभग लगभग 10 रुपये का पड़ता है, 8 से 10 रुपये का, और यहाँ भी 10 रुपये का ही प्राइस है। और अगर मैं बात करूँ छोले भटूरे की, तो यहाँ पे 60 रुपये की प्लेट है। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये मैंने जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं, जो मेरे कुछ फ्रेंड्स पढ़ते हैं, उनसे ये सारी जानकारी ली है। तो आपको तभी मैं कह रहा हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, जहाँ पर आपको ऑथेंटिक रियल इन्फॉर्मेशन मेरी तरफ से प्रोवाइड होगी। तो मैं चाहता हूँ जो भी आपको मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँ वो एकदम सही करूँ, वो एकदम अच्छी हो, डीप में हो, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आप कॉलेज लेने से पहले अच्छी तरीके से डिसीजन ले पाओ। अब बात करते हैं यहाँ पे ग्राउंड की, तो ग्राउंड यहाँ पे काफ़ी बड़ा है।
यहाँ पे आपको सारी गेम्स मिल जाती हैं, बैडमिंटन, टेबल टेनिस, फुटबॉल। तो यहाँ पे आप गेम्स भी खेल सकते हो हर तरीके की, बट यहाँ पर आप लेक्चर के दौरान नहीं खेल सकते। लेक्चर के दौरान यहाँ पे खेलना अलाउड नहीं है। कभी कभार हो सकता है खेल लिया जाए, बट आफ्टर कॉलेज जब 3 बजे के बाद यहाँ पे अलाउ है खेलना, तो 3 बजे के बाद आप कुछ भी खेल सकते हो इक्विपमेंट वहाँ से लेकर। ये मैंने अपने फ्रेंड से पूछा है और साथ में जो स्टूडेंट्स है जैसे कि मैंने बताया वहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन मैंने ये ली है इंटरनेट पे, क्योंकि यहाँ पे डिटेल में इतनी अवेलेबल नहीं होती है। तो अब बात करते हैं लाइब्रेरी की। तो लाइब्रेरी यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा दो दो लाइब्रेरी है। एक रिसर्च पेपर वाली है जहाँ पे आप रिसर्च पेपर पढ़ सकते हो, अपने रिसर्च भी कर सकते हो, और एक लाइब्रेरी बैठने वाली जहाँ पे आपको काफ़ी सारी बुक्स मिल जाती हैं। एयर कंडीशनर लाइब्रेरी है, वहाँ पे काफ़ी बड़ी लाइब्रेरी है और लाइब्रेरी काफ़ी अच्छी बनाई हुई है, ऐसा मैंने यहाँ पे सुना है, पूछा था। तो लाइब्रेरी काफ़ी अच्छी है और दो दो लाइब्रेरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जिम की, तो आपको यहाँ पे ना जिम मिलता है ना यहाँ पे आपको स्विमिंग पूल मिलता है, बट जो भी मिलता है वो यहाँ पे ठीक ठाक हम कह सकते हैं अगर बात करूँ मैं और कॉलेजों के मुकाबले IPU के। अब बात करते हैं, जैसे मैंने फैसिलिटीज़ में आपको सारी बात कर ली है, हॉस्टल भी यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाते हैं, तो हॉस्टल भी यहाँ पे हैं, ठीक है। तो हॉस्टल भी हैं यहाँ पर, कैंटीन है, लाइब्रेरीज हैं, लैब्स हैं, क्लास भी ठीक ठाक हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे कोर्सेज आपको कौन कौन से ऑफर होते हैं। तो कोर्सेज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको civil engineering, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering, IT, mechanical and automation engineering and mechanical engineering. Total में अगर मैं बात करूँ तो 7 ब्रांचेस यहाँ पे आपको इंजीनियरिंग की प्रोवाइड होती हैं, जहाँ पर आपको लगभग लगभग सीटें अगर आप स्क्रीन पर देख सकते हो तो आपको यहाँ पे शो हो रही होंगी। सिविल में 120, CSE में 120, ECE में 120 और जनरली सभी में यहाँ पे 120 सीटें हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है वहाँ पे 60 सीटें हैं। तो यहाँ पे 2 शिफ्ट आपको मिलती है, morning and evening. Evening shift में सीटें थोड़ी कम है जैसे कि आप देख सकते हो, मॉर्निंग में ठीक ठाक है। तो ये हो गई सीट्स की बात, कोर्सेज की बात। अब बात करते हैं यहाँ पे कट ऑफ जो है, तो अगर आपको डिटेल में जानना है कट ऑफ के बारे में तो I card पे आपको वीडियो शो हो रही होगी, उसको आप जाके देख सकते हो कि इस बार की कट ऑफ क्या हो सकती है। मैंने उसमें पूरा एनालिसिस करा हुआ है। हालांकि मैं इस कॉलेज की पर्टिकुलर कट ऑफ बता रहा हूँ, इस कॉलेज की जो पर्टिकुलर कट ऑफ है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, लास्ट ईयर की मैंने निकाली हुई है दिल्ली रीजन की, और ये राउंड 3 की है। तो आप CSE की देख सकते हो 54,000 से लेके 1,11,000 तक गई हुई है, जनरल कैटेगरी की मैंने निकाली हुई है। EWS की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, EWS की हो सकता है थोड़ी सी और अच्छी गई हो, हालांकि EWS का एडमिशन नहीं होता है प्राइवेट में, तो EWS तो यहाँ पे बनता ही नहीं है बिल्कुल भी बात करना। जनरल की मैं बात कर रहा हूँ तो जनरल में 54,000 आप देख सकते हो CSE में। सिविल इंजीनियरिंग में 89,000 से स्टार्ट होकर 4,88,000 तक गई है। इसके साथ में EEE की मैं बात करूँ तो 1,24,000 से लेकर 3 लाख तक गई है। ECE में 1,24,000 से लेकर 2,13,000 तक गई है। तो आप देख सकते हो, ये दिल्ली रीजन की मैं बात करूँ मॉर्निंग शिफ्ट की। आउटसाइड दिल्ली रीजन की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो कंप्यूटर साइंस में यहाँ पे 62,000 तक भी गई है, और स्पोर्ट राउंड में मान लो आप 70,000 तक भी एडमिशन यहाँ पे हुए होंगे। तो ये है बेसिक कट ऑफ जो आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो अब बात करते हैं यहाँ पे फीस कितनी है।
ठीक है, फ़ीस की यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो फ़ीस जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, यहाँ पे 1,06,000 के आसपास आपको यहाँ पे फ़ीस पे करनी होती है। तो ये यहाँ पे आपको अप्रोक्स फ़ीस पड़ती है यहाँ पे। और यहाँ पे जो फीस है वो एज़ कम्पेयर टू अग्रसेन और सूरजमल की मैं बात करूँ तो काफ़ी कम है उसके हिसाब से। भगवान परशुराम के बराबर बराबर यहाँ पे फीस है। तो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर ट्यूशन फ़ी आपको शो हो रही होगी, और उसके साथ में जो फर्स्ट टाइम आपको पे करना पड़ता है वो भी आपको स्क्रीन के ऊपर सारा डिटेल्स मिल रहा होगा। बाकी फ़ीस के ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है कि फ़ीस कितनी है आईपीयू के टॉप 5 कॉलेजेस की, तो वो भी आप I card पे जाके देख सकते हो, आपको डिटेल में चीज़ें मिल जाएंगी। अब बात करते हैं जिसके लिए सबसे ज़्यादा स्टूडेंट जो है हर चीज़ झेल लेता है लेकिन ये चीज़ नहीं झेलता, ये चीज़ बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता और इसके बिना वो कॉलेज में नहीं जाता। सबसे पहले ये देखता है वो है placement. जी हाँ, placement. Placement एक ऐसी चीज़ है जो हर बच्चा देखता है इंजीनियरिंग में लेने से पहले। तो अगर मैं बात करूं इस कॉलेज की, तो placement इस कॉलेज में पहले से बेहतर होती जा रही है। पहले इस कॉलेज की placement इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन placement जब से यहाँ पर डायरेक्टर जो है, लास्ट जो वाले डायरेक्टर थे उनकी डेथ हो गई थी, इस कारण से डायरेक्टर चेंज हो गए थे। तो जो अब डायरेक्टर हैं वो थोड़े से स्ट्रिक्ट हैं, तो placement का रिकॉर्ड भी पहले से मुकाबले अच्छा हुआ है यहाँ पर। तो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर कंपनीज आई हैं 4.5 लाख में यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो 4 से 5 लाख में यहाँ पे 6 स्टूडेंट प्लेस हुए हैं। बाईजू में भी 17 स्टूडेंट प्लेस हुए हैं, पैकेज 9 लाख। और यहाँ पे आप कंपनीज के नाम देख सकते हो जो आई हैं इस कॉलेज में, मेजर रिक्रूटर्स जो है यहाँ पे आते हैं। इसमें आप बड़ी बड़ी कंपनियों के नाम भी देख सकते हो, HCL है, TCS है, इसके साथ में आप काफ़ी सारी कंपनी के नाम यहाँ पे इन्फोसिस है, बाईजूस है, तो काफ़ी सारी कंपनीज है, एसेंचर्स है, ये आप देख सकते हो जो यहाँ पे आती हैं और यहाँ के स्टूडेंट्स को ले जाती हैं। बट उन्हीं स्टूडेंट्स को ले जाती हैं जो कुछ स्किल्स डेवलप करे होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कॉलेज में एडमिशन ले लिया और आपने कुछ नहीं पढ़ा और आप सोच रहे हो कि यहाँ मेरी नौकरी लग जाएगी अच्छे LPA में, अच्छे पैकेज में, 10 लाख 12 लाख। ऐसा नहीं है, आपको यहाँ पे सीखना पड़ेगा, कोडिंग सीखनी पड़ेगी, स्किल्स डेवलप करनी पड़ेगी, तो ही आपकी placement लगेगी। तो ये हो गई यहाँ पे सारे फैक्टर्स के ऊपर मैंने बात कर ली है। I hope मैंने यहाँ पे कोई फैक्टर नहीं छोड़ा होगा। एक लास्ट चीज़ के ऊपर एक जो बात रह जाती है वो आती है कि क्या ये कॉलेज वर्थ it है, क्या ये हमारे लिए लेना सही रहेगा। तो अब मैं इसके ऊपर बताता हूँ कि क्या आपको ये कॉलेज लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आईपीयू में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है कि टॉप 5 कॉलेजेस कौन कौन से हैं। I card पे आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप देख सकते हो कि नंबर 1 पे जैसे कि USICT, Bharatiya Vidyapeeth, Maharaja Agrasen, Maharaja Surajmal, तो ये सब तो आपको पता है। और अब अंबेडकर कॉलेज जो है वो NSUT में जा चुका है। तो आपके लिए ये जो ऑप्शन है AD Akhilesh Das Gupta का, ये आपके लिए खुला हुआ है। यानी अगर आपको टॉप IPU के कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल पा रहा है, अगर आपको मेन यूनिवर्सिटी कैंपस में एडमिशन नहीं मिल पा रहा है, अगर आपको अग्रसेन में नहीं मिल रहा है, सूरजमल में नहीं मिल रहा है, भारतीय विद्यापीठ में नहीं मिल रहा है, तो भगवान परशुराम की अपेक्षा मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा एज अ फ्रेंड, ठीक है, कि आप इसमें ले सकते हो। बट मॉर्निंग शिफ्ट में लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, because ये कॉलेज अब अपनी जो परफॉर्मेंस हम कह सकते हैं वो इम्प्रूव कर रहा है धीरे धीरे, इसकी रैंकिंग भी इम्प्रूव हो रही है और हो सकता है आने वाले टाइम में इसकी रैंकिंग काफ़ी इम्प्रूव हो और ये IPU के टॉप मोस्ट कॉलेजेस में शामिल हो जाए, ठीक है। तो धीरे धीरे ये अपना कॉलेज अपनी परफॉर्मेंस सुधार रहा है, प्लेसमेंट इसमें अच्छी खासी जा रही हैं अब। तो आप कह सकते हो कि सूरजमल के बाद इसका नंबर आप लगा सकते हो, अग्रसेन, सूरजमल और मेन कैंपस भारतीय विद्यापीठ, इन चार कॉलेजों के बाद मैं कह सकता हूँ कि ये पाँचवें नंबर पे आने लायक है भगवान परशुराम की अपेक्षा। तो आप ऐसा सोच सकते हो, अगर आपका ये लोकेशन वाइज भी पास में पड़ता है तो आप इस कॉलेज में ले सकते हो। बाकी प्लेसमेंट वाइज जैसे मैंने बताया, प्लेसमेंट वाइज भी अच्छा है, फीस भी इसकी कम है as compare to other private IPU colleges. सारे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, दोनों शिफ्ट अवेलेबल हैं और रीच आउट करना भी आसान है। तो मेरे हिसाब से अगर आप इन चार कॉलेजों में नहीं ले पा रहे हो, अगर आपका DTU, NSUT, IIIT किसी में भी नहीं हो पा रहा है, NIT Delhi में भी नहीं हो पा रहा है, तो आप इस कॉलेज में ले सकते हो। ये बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा। तो ये मेरा सजेशन है, बाकी आपकी मर्जी है। तो I hope आप सबको इस वीडियो में सारी चीज़ें मिल गई होंगी और मैंने पूरी कोशिश करी है, पूरी रिसर्च करके आपके सामने ये इन्फॉर्मेशन रखी है। मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, because जब आप वीडियो को लाइक करते हो तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और मुझे पता चल जाएगा कि आप लोगों ने वीडियो को देखा है, आप लोगों ने वीडियो को समझा है और अपने जो सजेशंस हैं, अपने जो फीडबैक्स हैं, कैसे भी फीडबैक्स हैं, वो आप मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर भेजिएगा। और अगर आपको जेन्युइन डाउट्स है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। साथ में मुझे अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट रह सकते हो। आपको यूज़र आईडी मेरी इंस्टाग्राम की दिख रही होगी स्क्रीन के ऊपर, तो जल्दी से जाइए और फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मिलता हूँ अगली वीडियो में। अगली वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर मेन कैंपस जो है IP university का, उसके ऊपर मैं बात करूँगा डिटेल में। जब तक के लिए stay smart, take care of yourself, good bye.